नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल। Exam Fighter No 1 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे यूजीसी नेट री एग्जाम का जो रिजल्ट आया है इसके रिगार्डिंग बात करेंगे। आपको पता होगा रिजल्ट में इस बार क्या हुआ है, तीन तरह का रिजल्ट आया है। एक आपका जेआरएफ के लिए अलग कटऑफ है, सिंपल नेट के लिए अलग कटऑफ है और एक पीएचडी के लिए अलग कटऑफ है, जहां से आप सिर्फ ओनली पीएचडी के लिए एलिजिबल हैं। तो आज हमारा जो इस वीडियो में मुख्य रूप से मुद्दा रहेगा वो रहेगा कि जिनका ओनली पीएचडी के लिए क्वालिफाई हुआ है ना, जो सिर्फ और सिर्फ पीएचडी के लिए क्वालिफाई हुआ है, उनके साथ क्या होना है, क्या उसको आसानी से पीएचडी में एडमिशन मिल पाएगा, क्या वो असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए भी एलिजिबल हैं, या फिर जो पीएचडी करेंगे तो क्या उसे फेलोशिप भी मिलेगी। इन सभी मुद्दे पे बात करेंगे। और जो क्वालिफाई कर गए हैं पीएचडी के लिए उसको अभी फिलहाल क्या करने चाहिए, है ना, उसको क्या करना चाहिए और इसकी वैलिडिटी कब तक है, है ना, ये वैलिडिटी लाइफ टाइम है या कब तक है, उसके बारे में बात करेंगे। और आपका पीएचडी में एडमिशन हो पाएगा या नहीं, या इसे सिर्फ एक लॉलीपॉप आप समझें, एडमिशन होगा या नहीं, इस मैटर्स पर भी हम लोग बात करेंगे। कहीं कहीं इस प्रकार से आप सुने होंगे, यूट्यूब में देखे भी होंगे कि पीएचडी वाले को एडमिशन नहीं मिल पाएगा, ओनली पीएचडी जिनका है उनका एडमिशन नहीं हो पाएगा। ये बस एक सर्टिफिकेट के रूप में आपके प्रतिष्ठा को बढ़ाएगा, आपका जो एकेडमिक जो कह सकते हैं अचीवमेंट है उसमें एक कह सकते सर्टिफिकेट ऐड हो गया और इसका कुछ आगे फ्रूटफुल आप सभी के लिए लाइफ में नहीं होने वाला, लाभदायक कुछ चीज नहीं होगा, इस प्रकार की चीजें निकल रही है। तो अब आपको क्या करना चाहिए, इन सभी मैटर्स पे बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहले आप इसको देखिए, ये जो डाटा एनटीए ने जारी किया है, इस डाटा को आप समझने का प्रयास कीजिए। ये जो पब्लिक नोटिस आपका 17 अक्टूबर को जारी किया गया था, जिसके माध्यम से इस रिजल्ट का समरी दिया हुआ है ना, पूरा रिजल्ट जो जारी किया गया रीनेट एग्जाम का, उसका एक प्रकार से ये सारांश है। सारांश क्या है, आपका जो एग्जाम हुआ था 21 अगस्त से लेकर 5 सितंबर के बीच आपका एग्जाम हुआ था, सीबीटी मोड में एग्जाम हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के रूप में एग्जाम हुआ था। इसमें यह कहा जा रहा है जो टोटल रजिस्ट्रेशन कराया बच्चों ने उनकी संख्या कितनी थी, ग्यारह लाख इक्कीस हजार दो सौ पच्चीस, ग्यारह लाख इक्कीस हजार दो सौ पच्चीस थी, जिसमें मेल इतने थे, फीमेल इतने थे और थर्ड जेंडर इतने थे। इसमें कितने बच्चे अपीयर हुए एग्जाम में, 11 लाख में छह लाख चौरासी हजार दो सौ चौबीस, यानी 60% बच्चे सिर्फ अपीयर हुए। 40% ने एग्जाम देना ही छोड़ दिया क्योंकि एग्जाम को लेकर काफी दुविधा की स्थिति थी, क्योंकि रीनेट हुआ था, इसके पहले एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया था, तो बच्चे थोड़ा कंफ्यूजन की स्थिति में थे। तो सिर्फ 60% बच्चों ने एग्जाम दिया, इसीलिए कटऑफ भी काफी हाई गया था। और यहाँ पर जो रिजल्ट आया ना, उस रिजल्ट को आप देखें, रिजल्ट जो यहाँ पर दिया गया किस प्रकार, उसको आप समझने का प्रयास करें। रिजल्ट में यहाँ पे क्या दिया गया है, कैंडिडेट रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड हुए ग्यारह लाख, एपीआर हुए छह लाख। अब इसमें से जेआरएफ कितने को मिला, जेआरएफ कितने को मिला, जेआरएफ मिला चार हजार नौ सौ सत्तर को। और कितने बच्चे सिर्फ नेट के लिए पास हुए, सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, नेट के लिए, तो वो है आपका तिरपन हजार। तिरपन हजार बच्चे जो हैं, तिरपन हजार छह सौ चौरानवे, ये सिर्फ नेट के लिए पास हुए। और यहां पर ये डाटा न्यू है आप सभी के लिए, कितने कैंडिडेट पीएचडी के लिए क्वालिफाई कर गए, उसमें देखिए आप एक लाख बारह हजार सत्तर, एक लाख बारह हजार सत्तर। अब यहीं पर सवाल उठ रहा है कि जो तीसरा ग्रुप है रिजल्ट का, वो क्या चीज के लिए है कि पीएचडी करने के लिए आप एलिजिबल हुए, यानी ऑल ओवर इंडिया में आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर पीएचडी के लिए नोटिफिकेशन रिलीज होती है तो आप वहां अप्लाई कर सकते हैं, आपको एग्जाम नहीं देना होगा। वहां जो यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम जिसको पेट बोलते हैं, है ना, वो एग्जाम आपको नहीं देना होगा, इसी स्कोर के आधार पर आपका एडमिशन हो जाएगा। तो क्या आपका एडमिशन आसानी से हो जाएगा, इन सभी मैटर्स पर हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कितना आसान है एडमिशन लेना या मुश्किल। सबसे पहला आपको पता होना चाहिए, जिस भी यूनिवर्सिटी से नोटिफिकेशन निकलेगी पीएचडी के लिए, वहां पर जो आपका सिलेक्शन होगा एडमिशन के लिए, वहां पर 70 और 30 का रेशियो है, 70 और 30 का। 30 किसका है, इंटरव्यू का, और 70 है आपके नेट का स्कोर का। यहां पे कौन कौन जाएंगे, यहाँ पे जेआरएफ वाले भी जाएंगे, क्योंकि जेआरएफ वाले को तो पीएचडी में एनरोल होना है। मान लीजिए बीएचयू से निकला तो जेआरएफ वाले भी फॉर्म भरेंगे। अब नेट वाले भी जाएंगे, नेट वाले बच्चे भी अपीयर होंगे वहां पे एडमिशन लेने के लिए, और फिर जो ओनली पीएचडी के लिए एलिजिबल हुए वो भी जाएंगे। तो बताइए ये जो 70% स्कोर है उसमें बाजी कौन मारेंगे, जेआरएफ वाले और नेट वाले। बाजी तो यही मारेंगे ना, जेआरएफ वाले और नेट वाले बाजी मार लेंगे। तो यहां पर थोड़ी एक चूक हो रही है, यहां पर थोड़ी चूक हो रही है एनटीए के तरफ से या तो यूजीसी के तरफ से। उनको ये प्रोविजन करना चाहिए कि जितनी सीटें हैं उनका 30% या 20% सीटें इनके लिए मतलब फिक्स कर दें, आप रिजर्व कर दें, ओनली फॉर पीएचडी जो अपीयर हुए उनके लिए आप रिजर्व कर दें, नहीं तो सारे सीटें तो यही लोग खा जाएंगे, जेआरएफ वाले को ही मिल जाएगा, इनसे वो सकेंगे ही नहीं, क्योंकि यहाँ 70% वेटेज इन्हीं को मिल रहा है। और ये निश्चित रूप से इनसे बेहतर है, इनसे बेहतर है, तभी तो जेआरएफ क्रैक किए हुए हैं, तभी तो वो नेट क्रैक किए हुए हैं। तो यानी ये इंटरव्यू में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, इंटरव्यू में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, यानी आप जो ओनली पीएचडी के लिए एलिजिबल हैं आप उसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, आप उसको यहाँ पर हरा नहीं पाएंगे, वो लेके चले जाएंगे जॉब, ठीक है, वो सीटें ले लेंगे पीएचडी की। तो मेरा कहना यह है कि ये जो पीएचडी के लिए एलिजिबिलिटी दी गई है, इसके लिए एक कह सकते हैं अलग से अलग से यूजीसी को या एनटीए को एक गाइडलाइन देना चाहिए, जो बच्चे सिर्फ पीएचडी के लिए क्वालिफाई किए हैं उनके लिए इतनी सीटें रिजर्व रहेगी, हर एक यूनिवर्सिटी को भेजनी चाहिए, तभी एडमिशन हो पाएगा। दूसरा सवाल, वैलिडिटी कितने दिनों का रहेगा? तो देखिए वैलिडिटी आपका यहाँ पर वन ईयर का रहेगा। वैलिडिटी की बात करें तो वैलिडिटी आपका कितना रहेगा? वन ईयर का। वैलिडिटी वन ईयर का रहेगा। और जिस प्रकार यहाँ पे पहला ही मैंने पॉइंट डाला है कि इसका वैलिडिटी क्या रहेगा, तो वैलिडिटी कितना रहेगा? वन ईयर। आपको वन ईयर के अंदर एडमिशन ले लेना है, रजिस्ट्रेशन करा लेना है, नहीं तो फिर से आपको एग्जाम देना होगा, ठीक है। और रियलिटी आप क्या देखें, रियलिटी आप ये देखें कि एडमिशन लेना आसान नहीं है। भले आप पीएचडी के लिए एलिजिबल हो गए, लेकिन जेआरएफ और नेट वाले को अलग करना होगा, इसके लिए कोई क्राइटेरिया अपनाना होगा। दोनों को एक ही रेस में दौड़ाइएगा आप तो फिर ये तो पीछे वैसे भी है, वहां भी पीछे हो जाएंगे, तो फिर नहीं होगा। इनके लिए कुछ अलग क्राइटेरिया स्पष्ट तरीके से करना चाहिए यूजीसी को। तो पीएचडी वाले का एडमिशन नहीं होगा, तो फिलहाल जैसा मेरा ओपिनियन लगता है उनको एडमिशन लेना बहुत ही मुश्किल है। एडमिशन में वो अगर सीटें कम रहेगी और वहां अगर ज्यादा जेआरएफ और नेट वाले बच्चे आ गए तो इनके लिए दिक्कत हो जाएगा वहां पे एडमिशन लेना। ऐसा नहीं कि नहीं होगा, हो भी सकता है, है ना। सीटों पे डिपेंड करता है और कितने नेट वाले ने अप्लाई किया, कितने जेआरएफ वाले ने अप्लाई किया, वो बड़ा मुद्दा है। अगर वहां कम बच्चे रहेंगे तो एडमिशन हो भी सकता है, लेकिन इनको काफी एडमिशन होना काफी मुश्किल लग, लग रहा है, जिस प्रकार के अभी जिस प्रकार की चीजें यहाँ पर निकल कर आ रही है। तो फिलहाल अब क्या करें, उसको उसको करना क्या चाहिए, तो फिलहाल तो जहां जहां से पीएचडी के लिए नोटिफिकेशन निकल रही है उनको अप्लाई करना चाहिए, अप्लाई जरूर करना चाहिए। आप अप्लाई करते रहें और अप्लाई करते करते कहीं ऐसा आपको यूनिवर्सिटी मिल जाएगा जहां कम लोगों, कम नेट वाले बच्चे हैं, कम जेआरएफ वाले बच्चे हैं, वहां पर आपका एडमिशन आसानी से हो जाएगा। एडमिशन हो जाएगा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन टफ है, इतना आसान नहीं है कि हम ओनली पीएचडी के लिए एलिजिबल हो गए तो मेरा एडमिशन हो जाएगा, ये जरूरी नहीं है। इसीलिए आप सभी को सोशल मीडिया के माध्यम से आवाज उठानी चाहिए कि इनके लिए कुछ अलग व्यवस्थाएं, इनके लिए कुछ अलग रूल्स बनने चाहिए, यूजीसी को बनाना चाहिए कि जी इनके लिए इतने परसेंट सीटें हम लोग रिजर्व रखेंगे, जेआरएफ के लिए इतने परसेंट, नेट के लिए इतने परसेंट और ओनली पीएचडी के लिए इतने परसेंट, और तभी होगा। और एक मैं आप सभी को डाटा दे दूं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में देखा जाए तो पीएचडी के लिए सीटें कितनी है, सभी यूनिवर्सिटी का अगर जोड़ दें, central university, state university, private को मैं छोड़ रहा हूं, ये लगभग 45,000 हो रहा है, 45,000 ही सीटें हैं, 45,000, तो 45,000 सीटें हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप बच्चे जो पास कितने हुए हैं पीएचडी के लिए, आपका एक लाख बारह हजार के लगभग। और सीटें कितनी है? चालीस हजार सीटें हैं, चालीस हजार, चालीस हजार सीटें हैं। एक लाख बारह हजार तो सिर्फ पीएचडी वाले हैं, फिर जेआरएफ वाले हैं, है ना, फिर आपका नेट वाले हैं। तो वैसे भी सीटें कम है, एडमिशन तो वैसे भी बहुत दिक्कत है, होना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। तो फिलहाल ये अपडेट्स था आप सभी के लिए, लेकिन आप सभी चाहते हैं कि बिल्कुल हमको हायर एजुकेशन में जाना है, पीएचडी करना है, तो आपका ये प्रयास होना चाहिए इस बार हम पीएचडी के लिए एलिजिबल हुए हैं, अगला बार दो महीने के बाद आपका फिर दिसंबर में एग्जाम है, आप उसके लिए तैयारी करते रहें और प्रयास करें कि आप नेट क्रैक करें, जेआरएफ क्रैक करें और उसके बाद पीएचडी में एनरोल रहें। आपका प्रयास हो कि हम जेआरएफ लें ताकि आपको फेलोशिप भी मिले और आपकी पीएचडी भी हो। तो इसीलिए आपको दिसंबर वाले के लिए अभी से अलर्ट रहना होगा। और Exam Fighter No 1 पे जल्दी क्लासेस स्टार्ट हो रही है और सारे क्लासेस आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी, नोट्स भी प्रोवाइड करा जाएगा टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आप वहां से जुड़े हमारे चैनल से, वहां आपको नोट्स दी जाएगी। और दिसंबर सेशन के लिए हम लोग टारगेट बैच चलाएंगे, जहां पर आपको विद इन फिफ्टी डेज में आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा और आपको टारगेट रहेगा जेआरएफ लेवल की क्लासेस हो और आप जेआरएफ क्रैक करें। तो दिसंबर के लिए तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ जुड़े, Exam Fighter No 1 के साथ जुड़े और आज ही तैयारी स्टार्ट करें। यहाँ पे क्लासेस आज से ही हम लोग इवनिंग से स्टार्ट करने वाले हैं पेपर वन के लिए और पेपर टू में हिस्ट्री के लिए। कब? सेशन दिसंबर दो हज़ार चौबीस के यूजीसी नेट जेआरएफ के लिए क्लासेस स्टार्ट हो रही है। आप भी चाहते हैं ज्वाइन करना और बिल्कुल फ्री में तैयारी करना तो आप हमारे साथ जुड़े। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इसके लिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लेना है ताकि क्लासेस की वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन जाए। कोई फीस कोई पेमेंट नहीं है। और नोट्स के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में बहुत ही जल्द। Thank you, जय हिंद।